नमस्कार, तो अब है हमारा दूसरा सैफ कप का मैच india वर्सेस Nepal, और ये मैच भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पहला मैच तो हमने काफी अच्छा खेला है और बहुत अच्छे मार्जिन से जीते हैं, तो शुभ शुरुआत तो हुई है। अब दूसरा मैच जो कि ये भी टफ में ही गिनूंगा मैं, ऐसा इजी तो लेता ही नहीं हूं मैं कोई मैच को भी, क्योंकि आप देखिए Nepal स्कोर्ड अगेंस्ट कुवैत, तो they can score, है ना। अभी आप ऐसा नहीं बोल सकते Nepal से मैच है तो हम तो जीत ही जाएंगे, हाँ जीत जाएंगे एक अलग बात है, लेकिन इजी नहीं होने वाला, ये बात आप लेके रखिए, ठीक है। क्योंकि Nepal टीम में भी कुछ स्ट्रेंथ उनके पास है जहां पे वो स्ट्रांग है, अगर उनका वो अगर अच्छा काम कर गया तो दे कैन मतलब they can score. तो अपने को अपोनेंट को कमजोर नहीं समझना, बल्कि उनकी जो कमजोरियां हैं उसको अपनी ताकत बनाना है और उनकी जो स्ट्रेंथ है उनके ऊपर अपने को ज्यादा फोकस करना है, तो उससे हमको सक्सेस मिलने वाली है। तो सबसे पहले देखिए, मैं अगर आप बोलेंगे कि Nepal कैसा गेम प्ले करती है और india कैसा गेम प्ले कर रही है, तो आपको पता है india बॉल पोजीशन है ना, ज्यादा बॉल पोजीशन आप सीधे सीधे बोल सकते हैं। और Nepal के अगेंस्ट डोमिनेटिंग गेम india खेलने वाली है। पहले का भी अगर आप कंपेयर करेंगे, पहले का india वर्सेस Nepal पिछले साल का फाइनल, पूरा डोमिनेटिंग मतलब गेम प्ले india ने किया है। इस बार भी आपको पॉसिबिलिटीज वैसी नजर आएगी, हालांकि उनके कोच चेंज हुए, थोड़ा सा गेम प्ले आपको चेंज देखने को मिलेगा, लेकिन डोमिनेशन आपको india का ही दिखेगा। लेकिन कुछ चीजें जहां पर हमको थोड़ा सा स्ट्रांग रहने की बात है, because Nepal जो है डिफेंस अच्छा करने की पूरी कोशिश करेगी, because they know कि अगर हम गोल कर देंगे तो फिर उनका जो कुछ भी हो, उनका जो रिजल्ट के लिए सोच के आए होंगे, जो भी एक्सपेक्टेशन उनकी होगी वो नहीं पाएगी। तो डिफेंस उनकी टाइट रखने वाले। सेकंड, वो ट्रांजिशन पे जब काउंटर्स बनाते हैं they are good. आप देख सकते हो उनका कुवैत के अगेंस्ट मैच देखिए, भले उन्होंने तीन गोल खाए लेकिन एक मारा भी है। तो एक तो ट्रांजिशन और काउंटर्स उनके देखिए वो अच्छा बनाते हैं, ठीक है। बाकी फाइनल थर्ड में उनके नंबर्स कमिट नहीं होते ज्यादा, इससे थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। अदरवाइज उनकी टीम अटैक अच्छे बनाती है। तो उनके जो दो प्लेयर्स मुझे काफी थोड़े से डेंजरस भी लगते हैं ना, तो एक अपना अंजन बिस्ट और Manish Dangi, they can be dangerous because speed है उनके पास, फिनिशिंग है उनके पास। तो ये जो प्लेयर्स है जब काउंटर्स आएंगे तो ये इन प्लेयर्स को हमको देखना पड़ेगा, और वो लोग क्रॉसेस वगैरह भी ट्राई करते रहते हैं, तो हमको उसके ऊपर भी देखना पड़ेगा। हमारा जो डिफेंसिव वर्क होना चाहिए वो एकदम हंड्रेड परसेंट ऑन पॉइंट रहना चाहिए, उस दिन मार्किंग अच्छी होना चाहिए, है ना। फॉल बैक करेंगे तो अच्छा फॉल बैक होना चाहिए। तो ये सब चीजें पर उनको फोकस करना है। और देखिए एक सिंपल सी बात है, थोड़ा सा कॉम्पैक्ट होकर ज्यादा डिफेंसिव गेम खेलेंगे, गैप्स ना के बराबर देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि अगर गैप हमको मिले तो हम घुसे, है ना। उनको पता है कि हमारे प्लेयर्स अभी कितने ज्यादा कॉन्फिडेंस में, कितने क्लेवर है, तो ये चीज उनको पता है। तो आ, हमको जो है गेम रोटेशन, ठीक है, और अच्छे क्रॉसेस चाहिए ताकि वो गलतियां करें, ये सब चीजें, फेक रन्स, और हो सकता है हमको थ्रू बॉल्स के लिए गैप मिले ना मिले, इसलिए हमको वन टू प्ले जो होता है टक टक वो अच्छा करना पड़ेगा। तो हमारे प्लेयर्स उसमें माहिर है वैसे तो वन टू प्ले करके स्कोरिंग निकालने में। अब देखते हैं कि Nepal के अगेंस्ट वो कितना अच्छा हम कर पाएंगे। और Nepal का जो डी बॉक्स रहेगा उसमें ऑब्वियसली उनके जो प्लेयर्स हैं उनके नंबर्स ज्यादा रहने वाले हैं, because वो डिफेंस अच्छा करने की पूरी कोशिश करने वाले हैं। तो हो सकता है हमको गैप अंदर घुसने के मिले ना मिले, हमको बाहर से शॉट जरूर ट्राई करना है, क्योंकि वो हमारा एक प्लस पॉइंट हो सकता है, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा ट्राई हम जितना करेंगे बाहर से गोल होने के चांसेस रहेंगे। तो ये चीज के ऊपर हमको बिल्कुल फोकस करना है। और उसके बाद अगर आप प्लेइंग की बात करें कि प्लेइंग कैसी खिलाना चाहिए, तो मैं समझता हूं कि फर्स्ट गेम में हमने जो खेला था उसमें काफी प्लेयर को हम रेस्ट दे सकते हैं, because next match हमारा कुवैत के अगेंस्ट है। तो इस गेम में हम थोड़े प्लेयर्स को रेस्ट दे सकते हैं ताकि वो प्लेयर्स थोड़ा सा और फ्रेशनेस के साथ आएंगे कुवैत के अगेंस्ट, because Nepal से ज्यादा टफ मैच कुवैत वाला होने वाला है, लेकिन Nepal को भी हमको सीरियसली लेके चलना है। तो देखिए सबसे पहले Nepal के अगेंस्ट आप गोलकीपर में वापस गुरप्रीत संधू को ला सकते हैं, डेब्यू भी दे सकते हैं गुरमीत को अगर चाहे तो, because वो हम कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप स्टॉपर में बोलेंगे तो स्टॉपर में मुझे नहीं लगता है कि चेंज करना चाहिए, मतलब कि अपने झिंगन पाई जी और अनवर भाई दोनों सही खेल रहे हैं। आप मेहताब को ट्राई कर सकते हैं अगर करना चाहें तो, because है ना रेस्ट दे सकते हैं। झिंगन पाई जी को भी रेस्ट दे सकते हैं या अनवर भाई को रेस्ट दे सकते हैं, जिनको चाहें। लेकिन मैं समझता हूं कि झिंगन को खिलाना थोड़ा ज्यादा एक्सपीरियंस के साथ है, तो झिंगन को खिलाना चाहिए। अनवर भाई को रेस्ट दे सकते हैं, इसलिए नहीं कि उनका गेम प्ले की वजह से, इसलिए कि नेक्स्ट मैच में फ्रेश लेग्स आएंगे वो, इसलिए, ठीक है। इस, फिर उसके बाद जो अपने फुल बैक्स है, फुल बैक्स में आप बिल्कुल निखिल पुजारी, आकाश मिश्रा को डाल सकते हैं। सुभाषिस भाई और प्रीतम कोटाल को आप रेस्ट दे सकते हैं, because यहाँ पर जो है थोड़े अंदर घुस के क्रिएटिविटी दिखाने वाले और थोड़ा है ना अटैकिंग जो है football में इन्वॉल्वमेंट जो वाले फुल बैक्स चाहिए। और वैसे नो डाउट सुभाषिस भाई भी काफी अटैकिंग football खेलते हैं, नो डाउट, लेकिन इसमें भी रेस्ट दे सकते हैं because पिछले गेम में उन्होंने काफी मेहनत भी करी। तो आकाश भाई और निखिल पुजारी को स्टार्टिंग लाइनअप में डाल सकते हैं एज अ फुल बैक। उसके बाद मिड में बोलेंगे तो मैं समझता हूं कि आप जैक्सन को रेस्ट दे सकते हैं, भाई पिछले मैच में बहुत मेहनत भी करी है, अगले मैच के लिए हमको एकदम फ्रेश लेग चाहिए, तो रोहित कुमार को आप उसमें डाल सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है। रोहित कुमार को आप डिफेंसिव भूमिका जो है दे सकते हैं। बाकी आप सहाल और थापा को अगर आप चाहें तो आप स्टार्ट ले, कोई दिक्कत की बात नहीं। उसके बाद विंग पे आप चेंज कर सकते हैं। विंग पे देखिए आसिक और छांगटे को आप रेस्ट दे सकते हैं अगेंस्ट Nepal, नो है ना, नो वरीज। Nepal के अगेंस्ट अपना नंदा कुमार भाई और अपना महेश भाई दोनों संभाल सकते हैं। अगर आप छांगटे को और आसिक को रेस्ट देना चाहें दे सकते हैं ना। Nanda Kumar can play well और भाई बहुत अटैकिंग football खेल सकता है, गोल स्कोर भी निकाल ले तो बहुत अच्छी बात है। और महेश भाई का तो आपको पता ही है, हर मैच में चल ही रहा है, ठीक है। और एक और इस पे आप हो सकता है मुझसे एग्री करें ना करें, लेकिन मैं ये भी बोल सकता हूं आप रहीम अली को प्लेइंग में डाल सकते हैं, छेत्री भाई को थोड़ा रेस्ट दे सकते हैं। हाँ एक बात वो है कि छेत्री भाई को खिलाने से वो जो हमको सौ इंटरनेशनल गोल्स उनके कंप्लीट करना है उसमें फायदा मिलेगा, लेकिन आगे हमको और टफ मैच खेलना है तो आ, मैं समझता हूँ कि अगर छेत्री भाई को सेकंड हाफ में लेके आए, फर्स्ट हाफ में आप रहीम भाई के साथ भी जाएं तो भाई रहीम भाई का Nepal के अगेंस्ट परफॉर्मेंस अच्छा रहा था पिछले टाइम, मैं सही बात बता रहा हूँ, पिछली बार याद है सैफ कप के पहले I think हमने फ्रेंडलीज खेले थे तो रहीम भाई मैन ऑफ the match थे Nepal के अगेंस्ट। तो आ, मुझे लगता है कि रहीम भाई को ट्राई करना चाहिए अब Nepal के अगेंस्ट रहीम भाई में भी गोल कर दें, है ना। और मैं चाहता हूं कि गोल करे ताकि एटलीस्ट उनका जो कॉन्फिडेंस है वो वापस आए। तो अब देखिए ये मेरा एक आ, मेरा प्रेडिक्शन है कि इस तरह से हम जा सकते हैं, इससे india टीम के गेम प्ले पे, स्कोर लाइन पे कोई घाटा नहीं होने वाला। अगर मैंने जो प्लेयर्स बोले इनके साथ भी हम जाते हैं तो स्टार्टिंग लाइनअप में अगेंस्ट Nepal, not मैं किसी और की बात नहीं कर रहा, अगेंस्ट Nepal की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो मेरी एक प्रेडिक्शन ये है लाइनअप को लेकर के ऐसे जाना चाहिए और we can win, ठीक है।
इन इस प्लेइंग लाइनअप के साथ भी हम डोमिनेट करेंगे गेम को, ये हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट बात है, ठीक है। तो this is what I wanted to say about Nepal versus India, ठीक है। तो और मैं समझता हूं कि हम ये मैच जो है मे बी तीन गोल से या दो गोल से जीत सकते हैं, ठीक है, जितना मैं देख पा रहा हूं अभी, क्योंकि Nepal देखिए, Nepal थोड़ा सा अच्छा गेम प्ले करेगी, ठीक है। Nepal, मैं समझता हूं कि Nepal पिछले सैफ कप में जैसा खेली थी उससे ज्यादा अच्छा गेम प्ले करने वाली, तो थोड़ा टफ कंपटीशन देगी, लेकिन वही कि हमको जो उनकी कमजोरी है उनको अपनी ताकत बनाना है, जो मैंने पहले ही बोला, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि क्या होता है। बाकी आपको क्या लगता है, आप किन प्लेयर्स के साथ प्लेइंग में जाना चाहेंगे और आपकी प्रेडिक्शन क्या होगी, आप जरूर बताइए। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।